राजगढ़ के मलावर स्टेट अस्पताल की व्यवस्था को लेकर ग्रामीणों को भारी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। हॉस्पिटल न खुलने की वजह से लगभग 40 गांव के लोग परेशान रहते हैं और इसको लेकर ग्रामीणों ने शिकायत भी की है। उनके मुताबिक उन्होंने 3 दिन बाद भूख हड़ताल पर बैठने की चेतावनी दी है, जिसके बाद एसडीएम श्रुति अग्रवाल ने सीएमएचओ को पूरे मामले की जांच करने का आदेश दिया है। फिलहाल देखना होगा कि सही वक्त पर ग्रामीणों की समस्या को सुलझाया जाएगा या फिर ग्रामीण भूख हड़ताल पर बैठने के लिए मजबूर होंगे। ये भी एक बड़ा सवाल बना हुआ है। आपको बता दें कि राजगढ़ में ग्रामीणों की समस्या लगातार बढ़ती जा रही है। हॉस्पिटल बंद होने की वजह से ये ग्रामीण परेशान हैं, उनको उचित इलाज नहीं मिल पा रहा है और देखा जाए तो 40 गांव के लोगों पर इसका खासा असर देखने को मिल रहा है। अपनी मांगे पूरी ना होने के बाद उन्होंने भूख हड़ताल की भी चेतावनी दी है। ग्रामीणों का कहना है कि उचित इलाज नहीं मिल पा रहा है और लगातार डॉक्टर्स अस्पताल में नहीं पहुंच रहे हैं। हालांकि इस पूरे मामले में कार्रवाई के लिए एसडीएम ने जांच का निर्देश दिया है, जिसके बाद ही ये पूरा मामला हल हो पाएगा। फिलहाल ये सवाल बना हुआ है कि आखिर कब तक ग्रामीणों को इसी तरह अस्पताल से वंचित रहना पड़ेगा, जो कि एक बड़े सवाल के रूप में सामने आ रहा है। आपको बता दें कि राजगढ़ में हॉस्पिटल बंद होने की वजह से ग्रामीणों को काफी दिक्कतें पेश आ रही हैं। प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र जो कि बंद है, 40 गांव के लोग इससे प्रभावित हो रहे हैं। हालांकि ग्रामीणों की शिकायत पर एसडीएम ने जांच का निर्देश दिया है।